हेलो दोस्तों, एक बार पुनः आपका आपके अपने चैनल हिंदी क्लासेस में मैं shabbo khan स्वागत, अभिनंदन, आभार व्यक्त करती हूँ। इसी आशा के साथ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई सुचारू रूप से कर रहे होंगे। जैसा कि आप सभी को विदित है कि हमारी आधुनिक काल से संबंधित श्रृंखला चल रही है, जिसके भाग तीन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। आज इसका भाग चार भाग चार इसका आज हम करेंगे। आज इसका क्या है, भाग चार आज इसका हम कंप्लीट करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साइड में बने बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुँचें और कमेंट के माध्यम से अपने महत्वपूर्ण सुझाव मुझ तक ज़रूर पहुँचाएँ। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। पहला प्रश्न देखिए, छायावाद को खड़ी बोली का स्वर्ण युग किसने कहा है? प्रेमचंद, निराला, जयशंकर प्रसाद, महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो छायावाद को खड़ी बोली का स्वर्ण युग, खड़ी बोली का स्वर्ण युग किसने कहा है? प्रेमचंद जी ने कहा है। अगला प्रश्न देखें, किसकी कविता में माधुर्य गुण अत्यधिक होने के कारण शुक्ल ने मधुचर्या का कवि कहा जाता है? किसने कहा है? शुक्ल ने कहा है। और किसको कहा है? जयशंकर प्रसाद को कहा है। और किस कारण से कहा है? क्योंकि इनकी रचनाओं में माधुर्य गुण अत्यधिक मिलता है। ठीक है, इनकी रचनाओं में माधुर्य गुण अत्यधिक मिलता है, जिस कारण से शुक्ल ने इन्हें मधुचर्या का कवि कहा है। अगला प्रश्न देखें, कौन सी रचना वियोगी हरि की नहीं है? नहीं है बताना है, ध्यान देख दें आप इस पर। पाव भर आटा, वीर सतसई, ब्रज माधुरी सार और झनकार। पाव भर आटा, वीर सतसई, ब्रज माधुरी सार, ये तीनों ही रचनाएं वियोगी हरि की हैं, इन पर ध्यान दें आप। पाव भर आटा, वीर सतसई, ब्रज माधुरी सार, ये तीनों रचनाएं वियोगी हरि की हैं, झनकार वियोगी हरि की नहीं है। तो इन तीनों रचनाओं पर ध्यान दें आप। पाव भर आटा, वीर सतसई, ब्रज माधुरी सार, पाव भर आटा, वीर सतसई, ब्रज माधुरी सार, ये रचनाएं वियोगी हरि जी की हैं। अगला प्रश्न देखें, राम तुम मानव हो ईश्वर नहीं हो क्या, विश्व में रमे नहीं सभी कहीं क्या, तब मैं निरीश्वर हूँ ईश्वर क्षमा करे। पंक्ति किस रचना से संबंधित है? राम की शक्ति पूजा निराला की, भारत भारती मैथिली शरण गुप्त, साकेत मैथिली शरण गुप्त, अंजलि एवं अर्घ। ठीक है, तो ये किसकी रचना है? सा, ये किस रचना से संबंधित है? साकेत मैथिली शरण गुप्त की रचना है। ध्यान रखें आप, किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की रचना है। मैथिली शरण गुप्त की रचना है। मैथिली शरण गुप्त की रचना है साकेत। किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की रचना है। और इसका काल क्या है? 1931। काल क्या है इसका? 1931।
1931 की रचना है मैथिली शरण गुप्त की, ठीक है। साकेत 1931 की रचना है। भारत भारती भी मैथिली शरण गुप्त की है और इसका काल है 1912, ठीक है। इसका काल है 1912। इसका काल क्या है? 1912। राम की शक्ति पूजा निराला की है, इसका काल है 1936। इसका काल क्या है? 1936। राम की शक्ति पूजा निराला की, इसका काल क्या है? 1936। ध्यान दें आप इसको, राम की शक्ति पूजा निराला की है। साकेत और भारत भारती दोनों ही रचनाएं क्या हैं? ये मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है, जिसमें साकेत क्या है? महाकाव्य और भारत भारती क्या है? एक खंड काव्य है। अगला प्रश्न देखें, हिंदी में व्यंग के वास्तविक जन्मदाता, व्यंग के वास्तविक जन्मदाता भारतेंदु ही हैं। किसका कथन है? यह कथन किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है कि हिंदी में जो व्यंग के वास्तविक जन्मदाता है वह भारतेंदु ही हैं। ठीक है, अगला इसको ध्यान दें आप। अगला प्रश्न देखें, भारतेंदु हिंदी में पुनर्जागरण के अग्रदूत हैं, जिन्होंने तीव्र व्यंग के माध्यम से भारतीयों को अपने प्राचीन गौरव व तत्कालीन दयनीय स्थिति से परिचित करवाया। किसका कथन है? यह कथन किसका है? रामचंद्र शुक्ल जी का है। भारतेंदु हिंदी में पुनर्जागरण के अग्रदूत हैं, जिन्होंने तीव्र व्यंग के माध्यम से भारतीयों को अपने प्राचीन गौरव व तत्कालीन दयनीय स्थिति से परिचित करवाया। इस कथन को ध्यान दें, इंपॉर्टेंट प्रश्न कथन है ये, ध्यान दें इसको। अगला देखें प्रश्न, असंगत कथन का चयन करना है। ये रचनाकार है, उधर इनका जन्म काल है। बालकृष्ण भट्ट 1844 प्रयागराज में इनका जन्म हुआ है। राजा लक्ष्मण सिंह 1826 वजीरपुरा आगरा में इनका जन्म हुआ है। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन दत्तापुर गोंडा में जन्म हुआ है 1555 में। कब हुआ है? 1555 में। कब हुआ इनका जन्म? 1555 में। प्रताप नारायण मिश्र 1550 नहीं इनका, सॉरी 1850 नहीं इनका, 1856 है। 1856, 1856। और कहाँ हुआ है? उन्नाव, उत्तर प्रदेश के उन्नाव में। कहाँ हुआ है? उत्तर प्रदेश के उन्नाव में इनका जन्म हुआ है। ठीक है, ध्यान दें आप, उत्तर प्रदेश के उन्नाव में प्रताप नारायण मिश्र का जन्म 1856 में हुआ है। ध्यान दें, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार। बालकृष्ण भट्ट 1844 है, राजा लक्ष्मण सिंह 1826, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन 1855 और प्रताप नारायण मिश्र 1856। इन सभी पर ध्यान दें क्योंकि इसमें मैचिंग के प्रश्न बन जाते हैं। अगला प्रश्न देखें, आठ मास बीते जजमान अब तो करो कुछ दक्षिणा दान, पंक्ति से संबंधित हैं। पंक्ति से कौन संबंधित है? प्रताप नारायण मिश्र जी, मिश्र जी इस पंक्ति से संबंधित हैं। इनकी पत्रिका कौन सी है? ब्राह्मण पत्रिका। प्रताप नारायण मिश्र की कौन सी पत्रिका है? ब्राह्मण पत्रिका इनकी है। अगला प्रश्न देखें, असंगत कथन का चयन करना है, रचनाकार है उनका और इनकी रचना है। ठाकुर जगमोहन सिंह की रचना है श्यामा स्वप्न, खड़ी बोली में लेकिन नहीं है, ये ब्रज भाषा में। ध्यान दें इसको, ब्रज भाषा में। कब, कौन सी भाषा में है? ब्रज भाषा में श्यामा स्वप्न, ठीक है, ब्रज भाषा में श्यामा स्वप्न, ब्रज भाषा में श्यामा स्वप्न, ब्रज भाषा में। ध्यान दें किसकी रचना है? ठाकुर जगमोहन सिंह की रचना है ब्रज भाषा में, ठीक है, ब्रज भाषा में। अंबिका दत्त व्यास की रचना है दशरथ विलाप, खड़ी बोली फारसी छंद में, बहुत इंपॉर्टेंट रचना है। दशरथ विलाप भारतेंदु जी की भी रचना है, वो भी खड़ी बोली में। इसके अलावा भारतेंदु जी के एक रचना जो है फूलों का गुच्छा, वो भी खड़ी बोली में। तो भारतेंदु जी की दो रचना है, दशरथ विलाप और फूलों का गुच्छा, जो खड़ी बोली में। और दशरथ विलाप भारतेंदु जी के अलावा अंबिका दत्त व्यास की भी रचना है और ये किसमें है? खड़ी बोली और फारसी छंद में रचना है। ध्यान दें इसको। श्रीधर पाठक एकांतवासी योगी, खड़ी बोली और लावणी छंद में, ये इनका अनुवादित रचनाएं इनकी हैं, ठीक है, एडविन ग्रिप्स की, ठीक है, एडविन ग्रिप्स की रचनाएं अनु, अनुवादित हैं सभी, ठीक है। श्रीधर पाठक की है एकांतवासी योगी, खड़ी बोली लावणी छंद में है। श्रीधर पाठक की रचना है शांत पथिक खड़ी बोली रोला छंद में, ठीक है। जो एकांतवासी योगी है या खड़ी बोली लावणी छंद में है और शांत पथिक जो है वह खड़ी बोली रोला छंद में। तो इसका असंगत ऑप्शन कौन सा है? ये वाला, क्योंकि ये ब्रज भाषा में खड़ी बोली में नहीं है श्यामा स्वप्न। ठाकुर जगमोहन की रचना, ध्यान रखें, ये रचनाएं भी मैचिंग के लिए पूछी जाती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, सब पे फोकस से ध्यान से पढ़ें इसको। ठाकुर जगमोहन सिंह श्यामा स्वप्न ब्रज भाषा में, अंबिका दत्त व्यास दशरथ विलाप खड़ी बोली फारसी छंद में है, श्रीधर पाठक की एकांतवासी योगी खड़ी बोली में और लावणी छंद है, एकांतवासी योगी खड़ी बोली लावणी छंद, श्रीधर पाठक की ये शांत पथिक और खड़ी बोली और रोला छंद में है। अगला प्रश्न देखें, द्विवेदी युग के कौन से रचनाकार नहीं है? नहीं है बताना है आपको। नरेश राम नरेश त्रिपाठी, ठीक है, मानसी, स्वप्न, पथिक से संबंधित है इनकी रचनाएं। मानसी, पथिक, स्वप्न, ये इनकी रचनाएं है रामनरेश त्रिपाठी की। जगन्नाथ दास रत्नाकर, ठीक है, जगन्नाथ दास रत्नाकर जिनका उद्धव शतक, ठीक है, उद्धव शतक इनका उन्नीस सौ उनतीस का है। इसके अलावा बिहारी सतसई, ठीक है, जिसमें रत्नाकर सतसई इन्होंने लिखी है बिहारी सतसई पर सबसे प्रमाणिक टीका मानी जाती है जगन्नाथ दास रत्नाकर की बिहार रत्नाकर सतसई, बिहारी सतसई की टीका। गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, पंडित केशव राम भट्ट, तो कौन से नहीं है? पंडित केशव राम भट्ट द्विवेदी युग के नहीं है। रामनरेश त्रिपाठी, जगन्नाथ दास रत्नाकर और गया प्रसाद शुक्ल स्नेही तीनों ही रचनाकार द्विवेदी युग के हैं।
अगला प्रश्न देखें, तिलस्मी एवं अय्यारी उपन्यास का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तिलस्मी एवं अय्यारी उपन्यास का प्रवर्तक किसे माना जाता है? देवकी नंदन खत्री जी को माना जाता है। अगला प्रश्न देखें, यमलोक की यात्रा उन अठारह सौ बयासी, यमलोक की यात्रा अठारह सौ बयासी क्या है, इसकी विधा क्या है? निबंध विधा है। यमलोक की यात्रा अठारह सौ बयासी क्या है, इसकी विधा? निबंध विधा है। और ये किसकी है? राधाचरण, राधाचरण गोस्वामी की। किसकी है? राधाचरण गोस्वामी की रचना है यमलोक की यात्रा, निबंध विधा है, राधाचरण गोस्वामी। इसके अलावा आप एक बात और भी ध्यान रखें, अठारह सौ बयासी का ही हिंदी का प्रथम उपन्यास परीक्षा गुरु, हिंदी का प्रथम उपन्यास परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास का भी रचनाकाल क्या है? प्रकाशन वर्ष अठारह सौ बयासी, अठारह सौ बयासी परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास का उपन्यास, इसे प्रथम उपन्यास की संज्ञा दी गई है। और यमलोक की यात्रा अठारह सौ बयासी निबंध विधा है और यह राधाचरण गोस्वामी जी का निबंध है। अगला प्रश्न देखें, इंदुमती कहानी, इंदुमती कहानी किस पत्रिका से प्रकाशित हुई? पहले ध्यान रखें इंदुमती क्या है, कहानी है, ठीक है। और किस पत्रिका, पत्रिका से प्रकाशित होती है ये, या किस पत्रिका से प्रकाशित होती है? सरस्वती पत्रिका से। इसका काल क्या है? उन्नीस सौ, ठीक है, उन्नीस सौ काल है इंदुमती कहानी। इसे हिंदी की प्रथम कहानी भी माना जाता है इंदुमती को, ठीक है, हिंदी की प्रथम कहानी भी माना, माना जाता है। इसके अलावा एक मिट्टी भर टोकरी को भी लोग मानते हैं प्रथम कहानी के रूप में। तो इंदुमती और यह किसमें प्रकाशित होती है? सरस्वती पत्रिका में। किसमें प्रकाशित हुई है? सरस्वती पत्रिका में। अगला प्रश्न देखें, रहीम के दोहों को किसने राधा कृष्ण ग्रंथावली नाम से, राधा कृष्ण ग्रंथावली नाम से रहीम के दोहों को किसने, रहीम के दोहों को, रहीम के दोहों को किसने राधा कृष्ण ग्रंथावली नाम से कुंडलियां छंद में, किस छंद में लिखा गया है? कुंडलियां छंद में। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किस छंद में लिखा गया है? कुंडलियां छंद में लिखा गया। और किसने लिखा? राधा कृष्ण दास ने। इस पे एक दो, दो तीन प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं कि किसके दोहों को लिखा गया है और किस छंद में लिखा गया है, ठीक है। राधा कृष्ण दास ने लिखा है रहीम के दोहों को, और किस छंद में लिखा है? कुंडलियां छंद में लिखा है और राधा कृष्ण ग्रंथावली के नाम से लिखा है। अगला प्रश्न देखें, असंगत का कथन, असंगत का चयन करना है आपको। रचनाकार है उधर रचना है। भक्तमाल नाभादास की है, बिल्कुल ठीक है। नव भक्तमाल राधाचरण गोस्वामी की है। उत्तरार्ध भक्तमाल अनूप सिंह की नहीं है, भारतेंदु की रचना है। उत्तरार्ध भक्तमाल भारतेंदु की रचना है। किसकी रचना है? भारतेंदु की, भारतेंदु की रचना है उत्तरार्ध भक्तमाल। किसकी रचना है उत्तरार्ध भक्तमाल? भारतेंदु की रचना है। शेष भक्तमाल डॉक्टर अनूप शर्मा की, शेष भक्तमाल डॉक्टर अनूप शर्मा की। तो इसका ऑप्शन क्या हो गया? थर्ड ऑप्शन इसका हो गया। इन सभी को ध्यान रखें। अगला प्रश्न देखें, अगला प्रश्न देखें, हिंदी, इसमें सही उत्तर का चयन करना है। गोपाल राम गहमरी के गोपाल राम गहमरी के देश दशा बभ्रुवाहन नामक अनुदित नाटक है। बिल्कुल ठीक है, गोपाल राम गहमरी के देश दशा है और बभ्रुवाहन है। ये क्या है? अनुदित क्या है? विधा क्या है इसकी? नाटक विधा है। गोपाल राम गहमरी के देश दशा और बभ्रुवाहन क्या है? ये नाटक है और ये अनुदित नाटक है, बिल्कुल सही है। ठीक है, ध्यान रखें, देश दशा और बभ्रुवाहन किसके नाटक है? गोपाल राम गहमरी के नाटक हैं। राधा कृष्ण दास का, राधा कृष्ण राधा कृष्ण दास का नाटक दुखिनी बाला, कौन सी बाला? दुखनी बाला में बाल विवाह जैसी सामाजिक कुरीति और कुंडली मिलान का वर्णन है। राधा कृष्ण दास की रचना है दुखिनी बाला। दुखिनी बाला किसकी रचना है? राधा कृष्ण दास की रचना है और इसमें बाल विवाह जैसी सामाजिक कुरीति और कुंडली मिलान का वर्णन है। बिल्कुल ठीक है ये भी। अगला ऑप्शन देखें, देवकी नंदन खत्री का उपन्यास चंद्रकांता संतति में चौबीस भाग तथा छः खंड में विभक्त है। बिल्कुल ठीक है, देवकी नंदन खत्री जी की रचना है चंद्रकांता संतति, जिसमें 24 भाग हैं और इसके छह खंड में विभक्त है। इसके अलावा देवकी नंदन खत्री की रचना भूतनाथ भी बहुत महत्वपूर्ण है, जिसके इक्कीस के कितने हैं, जिसमें 21 भाग हैं। कितने भाग हैं इसके? 21 भाग हैं इसमें, ठीक है। जिसपे, जिसको उनके पुत्र ने भी उन सात जो थे देवकी नंदन खत्री ने इसके लिखे हैं, उसके अलावा जो जो बाकी बचे हुए जो हैं वह उनके पुत्र ने कंप्लीट किए हैं, ठीक है। ये भी पूछा जाता है कि देवकी नंदन की ऐसी कौन सी रचना है इनमें से जो उनके पुत्र के द्वारा पूरी की गई, तो उसमें जो सात जो हैं इसके भाग वो देवकी नंदन खत्री ने पूरे किए हैं, भूतनाथ के बचे हुए भाग उनके पुत्र ने, काशीनाथ जिनका नाम है, उनके पुत्र ने कंप्लीट किए हैं। अगला ऑप्शन देखें, नागरी नीरद आनंद का कादम्बरी दोनों ही पत्रिकाएं किसकी हैं? प्रेम घन की पत्रिकाएं हैं दोनों, नागरी नीरद और आनंद कादम्बरी, ठीक है। मिर्जापुर से दोनों प्रकाशित होती थी रचनाएं, पत्रिकाएं। नागरी नीरद और आनंद कादम्बरी दोनों ही पत्रिकाएं मिर्जापुर से प्रकाशित होती थी और किसकी पत्रिकाएं हैं? बद्री नारायण चौधरी की पत्रिकाएं हैं और ये प्रयागराज से नहीं होती थी, तो ये इसका ऑप्शन ये वाला गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन टू थ्री, तो तीनों ही क्या है, ये सही है। ऑप्शन नंबर इसमें देख चेक कर लें आप, पहला दूसरा तीसरा ये रहा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर दो सही है। अगला प्रश्न देखें, सही उत्तर का चयन करना है। परीक्षा गुरु 1890 की नहीं है, अठारह सौ बयासी, जैसा मैं अभी आपको ऊपर बता चुकी हूँ, ठीक है, कि कब है अठारह सौ बयासी। परीक्षा गुरु क्या है? अठारह सौ बयासी की रचना है परीक्षा गुरु। कलिकौतुक रूपकम अठारह सौ छियासी, श्यामा स्वप्न अठारह सौ छियासी, एकांतवासी योगी अठारह सौ छियासी, एकांतवासी योगी अठारह सौ छियासी, श्यामा स्वप्न ठाकुर जगमोहन के अठारह सौ छियासी, छियासी, एकांतवासी योगी श्रीधर पाठक की, कलिकौतुक रूपकम अठारह सौ छियासी और परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास की, ठीक है। इन सभी को ध्यान रखें आप, इसका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर वन सही है। अगला प्रश्न देखें, असंगत कथन का चयन करना है। मन्नू भंडारी त्रिशंकु कहानी संग्रह, आगे का क्या है? त्रिशंकु निबंध है। बृजमोहन सिंह का त्रिशंकु नाटक है। ये तीनों ही ऑप्शन क्या है? सही है। मन्नू भंडारी त्रिशंकु कहानी है, आगे क्या है? त्रिशंकु निबंध है और बृजमोहन सिंह का क्या है? त्रिशंकु नाटक है। मन्नू भंडारी कहानी संग्रह, आगे त्रिशंकु निबंध है और बृजमोहन सिंह का त्रिशंकु क्या है? नाटक है। तो ये सभी ऑप्शन क्या है? सही है। सभी ऑप्शन क्या है? सही है। अगला प्रश्न देखें, असंगत का कथन का चयन करना है, रचनाकार और इनकी पत्रिकाएं। देवकी नंदन खत्री सुदर्शन पत्रिका बिल्कुल ठीक है। देवकी नंदन खत्री की कौन सी पत्रिका है? सुदर्शन पत्रिका है। किशोरी लाल गोस्वामी की उपन्यास पत्रिका है। किशोरी लाल गोस्वामी की उपन्यास पत्रिका है। राधाचरण गोस्वामी की भारतेंदु पत्रिका है। राधाचरण गोस्वामी की कौन सी है? भारतेंदु पत्रिका। राधाचरण गोस्वामी की कौन सी है? भारतेंदु पत्रिका है। इसके अलावा जो भारत बंधु जो पत्रिका है, भारत बंधु प्रेम घन की नहीं है। भारत बंधु किसकी है? तोताराम की पत्रिका है। ठीक है, किसकी है? तोताराम। किसकी है? तोताराम की पत्रिका है भारत बंधु। किसकी पत्रिका है भारत बंधु? तोताराम की पत्रिका है भारत बंधु, तोताराम। ठीक है, तोताराम की पत्रिका है भारत बंधु। ठीक है, प्रेम घन की नहीं, इसका यह वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देवकी नंदन खत्री सुदर्शन पत्रिका, किशोरीलाल गोस्वामी उपन्यास पत्रिका, राधाचरण गोस्वामी भारतेंदु पत्रिका और भारत बंधु तोताराम। प्रेम घन की मैं आपको बता चुकी हूँ, आनंद कादम्बिनी पत्रिका प्रेम घन की है, अठारह सौ इक्यासी। अगला प्रश्न देखें, कौन सी रचना नाथुराम शर्मा शंकर की नहीं है? नहीं है पूछा गया, ध्यान दें। नाथुराम शर्मा शंकर की कौन सी नहीं है? अनुराग रत्न है, गंगा लेरी नहीं है। गंगा लेरी किसकी है? रत्नाकर की रचना है। गंगा लेरी किसकी रचना है? रत्नाकर की रचना है गंगा लेरी। ठीक है, ये वाली रचना रत्नाकर की गंगा लेरी। गर्भरंडा रहस्य भी है और कलित कलेवर भी है। तो नाथुराम शर्मा शंकर की अनुराग रत्न, गर्भरंडा रहस्य और कलित कलेवर तीनों ही रचनाएं किसकी हैं? नाथुराम शर्मा शंकर की है। गंगा लेरी रचना जो है रत्नाकर की रचना है। अगला प्रश्न देखें, देवी स्तुति शतक, देवी स्तुति शतक, कान्यकुब्ज अबला विलाप, नैषध चरित चर्चा कोविद कीर्तन। देवी स्तुति शतक, कान्यकुब्ज अबला विलाप, नैषध चरित चर्चा कोविद कीर्तन, कोविद कीर्तन रचनाओं से संबंधित ये किसकी रचना है? महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना है। किसकी रचना है ये सभी? महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना है। देवी स्तुति शतक, कान्यकुब्ज अबला विलाप, नैषध चरित चर्चा और कोविद रत्न, कोविद कीर्तन, ये सभी रचनाएं महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचनाएं। सभी रचनाएं किसकी हैं? ये महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचनाएं हैं सभी, ध्यान दें आप इनको। ठीक है, आज के लिए इतने ही प्रश्न थे। आशा है मुझे आप सभी के लिए ये उपयोगी प्रश्न साबित होंगे और आप सेशन में बने रहने के लिए आप सभी को बहुत बहुत दिल से आभार है मेरा, और ऐसे ही अपने परिवार को आगे बढ़ाते रहें और मैं आपके लिए ऐसे प्रश्न ला, लाती रहूँगी मैं ऐसे ही। और अपने ग्रुप में और अपने कलीग्स को जिन्हें भी ज़रूरत हो आप इस वीडियो को वहाँ तक पहुँचाएँ, शेयर करें। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर और बाय बाय।